Welcome viewers, आपका स्वागत है मेरे चैनल Jyoti's Recipe पर। तो आज हम बनाने जा रहे हैं gatte ki sabzi. Video में आगे बढ़ने से पहले like, share और subscribe करना ना भूलें, जिससे आपको मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। So now let's cook together. तो आज हम gatte ki sabzi बना रहे हैं। तो इसे बनाने के लिए थाली में दो कप हम बेसन लेंगे। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच मिर्ची पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, मसाला, बेकिंग सोडा, नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट, दो चम्मच तेल डालेंगे और बेसन में इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। सभी मसालों को हमें बेसन में अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि हमारे गट्टे स्वादिष्ट बने। इस तरह से मसल मसल कर मसाले को हमने बेसन में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बेसन को मिक्स करेंगे। बेसन में हमें ज़्यादा पानी डालना नहीं है, नहीं तो वो पतला पतला सा हो जाएगा। बेसन का हमें कड़ा सा डो बनाना है। हमने इसे मसल मसल कर एक अच्छा सा स्मूथ डो बनाया है। दो कप बेसन के लिए हमें सिर्फ आधा कप पानी ही लगा है। अब हम इसे दो भागों में बांटेंगे और इसका एक लंबा सा रोल बनाएंगे। इस तरह से हम बेसन का रोल बनाएंगे। दूसरे लोई का भी हमें इस तरह से चिकना रोल बनाना है। दूसरे भी रोल को हमने इस तरह से बनाकर तैयार किया है। अब बेसन के रोल तैयार हो गए हैं। गैस पर कढ़ाई चढ़ाएंगे और उसमें पानी डालेंगे। इसमें हमने पानी लगभग दो ग्लास डाला है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हमने टमाटर, प्याज रखा है। इसी के साथ आठ दस लहसुन की कलियाँ, अदरक का टुकड़ा, तेज पत्ता, दो बड़ी इलायची, दालचीनी, दो हरी इलायची, दो लौंग, चार से पाँच काली मिर्च के दाने। ग्रेवी क्रीमी बनने के लिए हम चार से पाँच काजू डालेंगे। दो हरी मिर्च डालकर एक छन्नी रखेंगे। छन्नी को हमें तेल से अच्छे से ग्रीस करना है। बेसन के रोल चिपकना नहीं चाहिए करके हम इसमें अच्छे से तेल लगाएंगे। अब हम इसके ऊपर बेसन के रोल रखेंगे और ढक्कन से इसे ढक देंगे। बीस मिनट के लिए हमें इन्हें भाप में पकाना है। इसमें हमें कश्मीरी लाल मिर्च भी डालना है, मैं भूल गई थी। छन्नी को कढ़ाई के ऊपर हम रखेंगे। बीस मिनट बाद आप देख सकते हैं बेसन के रोल बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। हम इन्हें एक बार चेक कर लेंगे। ये बहुत अच्छे से पक गए हैं। अब कढ़ाई में हमने जो मसाले डाले थे हम इन्हें छान लेंगे। छाने हुए पानी को हमें वैसे ही रखना है, हम बाद में इसे सब्जी में डालेंगे। इसमें से हमें तेज पत्ते को निकाल देना है, बाकी सभी चीज़ों को हमें पीसना है। टमाटर का छिलका हम निकाल लेंगे।
मसाले की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब ये मसालों को हम ठंडा होने देंगे। अब हम बेसन के रोल निकालेंगे। आप देख सकते हैं ये बहुत ही मस्त पके हैं और थोड़े से फूल भी गए हैं और इनमें हल्का सा क्रैक भी आया है। छन्नी से अब हम एक रोल निकालेंगे और इन्हें कट करेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से कट हो रहे हैं, टूट कर बिखर नहीं रहे हैं। इसका मतलब ये बहुत अच्छे से पक गए हैं। देखिए, आप देख सकते हैं। अब हमारे मसाले भी ठंडे हो चुके हैं। अब इन्हें हम मिक्सी के जार में डालेंगे और इनका एक पेस्ट बना लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा मसाला भी रेडी हो गया है। अब हम उसी कढ़ाई को गैस पर चढ़ाएंगे और दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम हो गया है, हम पिसा हुआ मसाला उसमें डालेंगे। अब मसाले को हमें तेल में अच्छे से भूनना है। मसाला तेल में अच्छे से भून रहा है। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए ढककर पकाएंगे। मसाले की खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। अब हम ढक्कन निकालेंगे। आप देख सकते हैं मसाले से तेल सेपरेट हो गया है। मसाला अच्छे से पक चुका है। सभी चीज़ें हमने उबलते समय डाल दी थी। अब हम इसमें सिर्फ नमक ऐड करेंगे। नमक को भी हम अच्छे से मसाले में मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए ढककर पकाएंगे। मसाला बहुत ही शानदार लग रहा है। अब हम इसमें बचे हुए मसाले का पानी डालेंगे। इस पानी में सभी मसालों का स्वाद है। ये अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। पानी को मसाले में अच्छे से मिक्स करेंगे। बचा हुआ पानी भी अब हम इसमें पूरा डाल देंगे। अब हमें इसमें एक उबाल आने देना है। एक उबाल आने से सभी चीज़ें अच्छे से मिलजुल जाएंगी। अब हम एक एक करके इसमें besan ke gatte डालेंगे। सभी गट्टों को हमें इसमें डालकर थोड़ी देर के लिए पकाना है। थोड़ी देर के लिए अब हम इन्हें ढक देंगे। ढक्कन खोलने के बाद आप देखेंगे गट्टे बहुत अच्छे से मसाले में पक चुके हैं। थोड़ी देर के लिए और ढककर पकाएंगे। थोड़ा सा धनिया डालेंगे और थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है, लेकिन उतनी ही टेस्टी है। इस तरह से हमारे gatte ki sabzi बनकर तैयार है। अब हम इसे सर्व करेंगे। आप इसे फुलके, रोटी, पराठा, चावल के साथ खा सकते हैं। आप भी इस तरह से एक बार बनाकर ज़रूर देखिए। सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया डालेंगे और गार्निश करेंगे। साथ ही में इसके ऊपर प्याज के रिंग्स डालेंगे। तो मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और subscribe कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। और अब मैं आपसे मिलती हूँ एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then, bye bye.